Faizan, आप हमेशा सही गलत पे बोलते हैं।
जी।
आज हमने मतलब आप जो कहना चाहते हैं वो थोड़ा ऑडियंस को तक बात पहुंचाइए। दीपिका कक्कड़ का भी जो न्यूज़ हमने सुना है, सामने आया है, वो क्या आप उस पर कहना चाहेंगे? जिस हिसाब से उन्होंने अपनी शादी की है या जो भी कल्चर उन्होंने अपनाया है, तो क्या लगता है आपको?
मेरा कहना तो सिर्फ ये है कि किसी भी चीज़ को लेके पब्लिसिटी स्टंट का जो एक ट्रेंड आ गया है इंडस्ट्री में ख़ास तौर से, तो अभी लोग देख भी नहीं रहे हैं कि हम किस चीज़ को लेके किसको ज़रिया बना रहे हैं या किस चीज़ को पॉइंट आउट कर रहे हैं। मैं किसी इंडिविजुअल धर्म की बात नहीं कर रहा हूँ, वो हिंदू धर्म है या मुस्लिम धर्म है, कोई भी धर्म है, लेकिन एक पब्लिसिटी स्टंट के लिए किसी भी धर्म को यूज़ करना बहुत गलत है। और दीपिका कक्कर जो एक पब्लिसिटी स्टंट कर रही हैं और उसका इंटरव्यूज़ में कह रही हैं कि मैं मुस्लिम हो चुकी हूँ बट मैं कुछ बताऊंगी नहीं मैं कैसे मुस्लिम हुई हूँ। सो एक्चुअली देखिए, ऐसा होता नहीं है हमारे समाज में। मैं खुद एक मुस्लिम हूँ, लेकिन मैं आपको पर्सनली बताऊँ, एक प्रोसेस है। अगर कोई हिंदू धर्म या किसी भी धर्म के आदमी को मुस्लिम होना है तो उसे कलमा पढ़ना पड़ेगा, सबसे पहले उसे अपना नाम चेंज करना पड़ेगा। अभी दीपिका बोल रही है हम अपना नाम चेंज नहीं करेंगे लेकिन मैं मुस्लिम हो गई हूँ, तो ऐसा नहीं होता है। ये मैं क्लियर बताना चाहता हूँ कि दीपिका कक्कर मुस्लिम नहीं हुई है और इस तरह के स्टेटमेंट देना भी नहीं चाहिए। ये एक गुमराह करने की चीज़ है दुनिया को बताने के लिए, खाली एक पब्लिसिटी के लिए कि अगर काम नहीं है तो चलो यार चल के धर्म चेंज कर लेते हैं, कोई दूसरा धर्म एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो ये गलत बात है। अगर सच्चा प्यार किसी को भी है, किसी भी धर्म के लोगों को, तो मुझे नहीं लगता कि उनको धर्म चेंज करने की ज़रूरत है। उसी कंडीशन में उनको एक्सेप्ट करना चाहिए। और अगर पहले भी मैं आपको बता रहा हूँ, अगर दीपिका कक्कर ने अपना नाम चेंज ही नहीं करा है तो इनकी शादी ही नहीं हुई है एक्चुअली में। टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं आपको बताऊं, अगर आप नाम चेंज करेंगी ऑन पेपर आपका नाम आएगा। मैं पूछना चाहता हूं दीपिका कक्कर से, क्या पासपोर्ट पे दीपिका कक्कर का नाम अभी भी दीपिका कक्कर है? तो इसका मतलब यह है कि वो मुस्लिम नहीं हुई है। तो अगर पब्लिसिटी स्टंट के लिए इस तरह का नाम यूज़ करना, और कल को कोई भी इंसान, देखिए सब इंसान को एक ना एक दिन यहाँ से इस दुनिया से जाना है। कल को मैं पूछना चाहता हूँ हिंदू समाज से, अगर अभी वो कह रही है मुस्लिम हो गई और बाद में मरने के बाद कहेगी कि मुझे शमशान में जगह दो, तो क्या हिंदू समाज दीपिका कक्कर को शमशान में जगह देगा? नहीं देगा, क्योंकि वो मुस्लिम हो चुकी है, उसने ऐसा कहा है। सो अगर आपके डॉक्यूमेंट्स ऐसे नहीं हैं, आपने मौलवी के सामने बयान नहीं दिया या आपने नहीं कहा है, तो इस तरह की चीज़ें कबूल नहीं करी जाती हमारे मुस्लिम समाज में।
लेकिन उनके जो हस्बैंड हैं उन्होंने तो एक्सेप्ट कर लिया है उन्हें, और वो लोग हैप्पीली अपना फैमिली से मतलब ग्रो भी कर रहे हैं, तो वो तो ऐसा कोई ऑब्जेक्शन उन्होंने उठाया नहीं।
जी जी
अगर ऐसा कुछ होता तो वो बात पे ऑडियंस को पता चलता।
जी जी जी।
तो क्या लगता है कि उनके ऑडियंस मतलब उनके हस्बैंड भी कुछ छुपा रहे हैं या उनकी फैमिली कुछ छुपा रही है?
नहीं, उन्होंने देखिए पर्सनली एक्सेप्ट कर लिया है कि ये मेरी वाइफ। देखिए लव मैरिज में ज़्यादातर ऐसा होता है कि जब कहते हैं कि लव जब होता है, प्यार होता है, तो कोई किसी को देखता नहीं है। सो वो शोएब ने उसको एक्सेप्ट कर लिया है, वो कोई बात नहीं है। लेकिन बात तो मैं समाज कम्युनिटी कर रहा हूँ, दो लोगों की वजह से अगर पूरी कम्युनिटी बात आ रही है, एक पब्लिसिटी स्टंट के लिए कोई इतना बड़ा कदम उठा रहा है कि मैं धर्म चेंज, आज मेरे पास काम नहीं है तो मैं धर्म चेंज कर लूँ, फिर से न्यूज़ में आ जाऊँ, तो ये बहुत गलत बात है। किसी भी धर्म का है, अगर आप हिंदू हैं तो प्राउडली कहिए हम हिंदू हैं, अगर आप मुस्लिम हैं तो प्राउडली कहिए मुस्लिम है, उसमें कोई हर्ज नहीं है। तो मेरा कहना खाली ये है कि एक पब्लिसिटी स्टंट के लिए बहुत गलत स्टेप उठाया है।
जिससे पूरी कम्युनिटी पे असर जाता है, पूरे लोगों पे इफेक्ट जाता है। अभी कल को आप देखिएगा वो कहेगी मैं उम्र पे जा रही हूँ मक्के मदीना, जो आजकल एक और पब्लिसिटी स्टंट, सॉरी मैं ये वर्ड यूज़ कर रहा हूँ बट क्या करूँ, आजकल ऐसा हो रहा है कि अभी वो उम्र मक्के मदीना जाएगी, फिर वो कहेगी देखिए हम दुआ कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, तो पब्लिसिटी स्टंट है। और अभी फिर से वो देखिए प्रेग्नेंट है, सबको मालूम है। तो अभी जो भी फ्यूचर में जो भी होने वाले बच्चे हैं वो कौन होंगे, किस धर्म में पैदा होंगे, इसका कौन जवाब देगा? मैं पूछना चाहता हूँ दीपिका कक्कर और शोएब से, वो मुस्लिम होंगे, हिंदू होंगे, उनके नाम क्या होंगे? सो प्लीज़ किसी भी धर्म को नाम लेके, किसी भी धर्म का मजाक बना के इस तरह का खेल नहीं करें। बहुत शर्म की बात है पूरे इंडस्ट्री के लिए। और मैं आपको बता रहा हूँ जो भी टीवी आर्टिस्ट ये कर रहे हैं, तो टीवी आर्टिस्ट को कोई इतना वो मत समझिए, टीवी आर्टिस्ट उनको कहिए, Celebrities नहीं है। Bollywood का चार्म और एक लेवल अलग है। और जितने भी Bollywood स्टार्स ने, जितने भी Bollywood सुपरस्टार्स ने एंटी अगर कहीं भी जाके उन्होंने किसी भी धर्म को लेकर शादी करी है तो आप देख सकती हैं उनकी वाइफ ने हस्बैंड का नाम यूज़ करा है। मैं किसी का नाम नहीं लूँगा बट आप किसी को भी देखेंगी आज दीपिका कक्कर का नाम दीपिका कक्कर ही लिया जा रहा है। ऐसा क्यों है? उसका नाम अगर वो मुस्लिम हुई तो उसका नाम चेंज क्यों नहीं हुआ है? सीधे से ये एक पब्लिसिटी स्टंट है और ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा बंद होना चाहिए, जल्द से जल्द बंद होना चाहिए। पूरे समाज पे भी और इंडस्ट्री पे भी इसका गलत मैसेज जाता है।
अगर वो कुछ चेंजेस जो आपके प्रोसेस से गुजरेगी तो क्या चेंजेस आएंगे?
जी
जैसे कि आप कह रहे हैं कि दीपिका कक्कर ही नाम यूज़ हो रहा है, तो क्या नाम में चेंजेस आता है या सरनेम में चेंजेस आता है, क्या प्रोसीजर होती है?
जी, कितने बिल्कुल पूरा नाम ही चेंज होता है। अगर कोई भी हिंदू धर्म से मुस्लिम धर्म में जाएगा तो पूरा नाम चेंज होता है। कितने Celebrities इन्फ्लुएंसर हो चुके हैं आप देख सकती हैं, वो किस तरह वो लोग रहते हैं, किस तरह वो लोग, एक कलमा हमारे यहाँ बढ़ाया जाता है, वो कलमा सबसे पहले पढ़ना पड़ता है जो मुस्लिम समाज में जिसको सबसे बड़ा दर्जा दिया गया है। अगर दीपिका कक्कर वो कलमा पढ़ेंगी तो वो मुस्लिम होंगी, अपना नाम चेंज करेंगी तो वो मुस्लिम होंगी। खाली ऐसे स्टेटमेंट देने से मुस्लिम नहीं होता कोई। तो मैं कहता हूँ कि मुस्लिम समाज उनको बिल्कुल ऐसे एक्सेप्ट नहीं करेगा और अभी तक मुस्लिम नहीं हुई है। और अगर इस कंडीशन में देखिए एक दिन सबको जाना है, इस कंडीशन में उनकी मौत हो जाती है तो मुस्लिम समाज मुझे नहीं लगता कि कब्रिस्तान में भी उनको जगह इस तरह दे पाएगा, क्योंकि उनका नाम ही चेंज है।
लेकिन उनके ऑडियंस फैंस जो शोएब है, दीपिका, उन काफ़ी पसंद करते हैं, उन्हें कुछ ऐसे ऑब्जेक्शन लगता नहीं है।
जी जी,
तो आप किस मुद्दे पे उन्हें मैसेज देना चाहते हैं कि क्या?
मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ, जो प्रोसेस है आपने जो कहा है वो प्रोसेस फॉलो करिए।
हाँ,
देखिए एक हर चीज़ का प्रोसेस है। अगर कोई बच्चा जब बढ़ता है तो उसे स्कूल जाना ही पड़ता है, first standard, second, third, fourth, फिर कॉलेज, MBA, फिर जॉब, तो ये प्रोसेस है। अभी कोई कहे भाई प्रोसेस फॉलो ही नहीं करेंगे लेकिन हम पढ़ना है, तो ऐसा होता है क्या? इसी तरह हर चीज़ का एक धर्म है। अगर कोई मुस्लिम से हिंदू धर्म में जाता है तो उसकी भी कोई फॉर्मेलिटी होंगी, और हिंदू धर्म से मुस्लिम में जाता है तो उसकी भी एक फॉर्मेलिटी है। अगर वो फॉर्मेलिटी आप फॉलो नहीं कर रहा है तो ये गलत है, और ये सिर्फ एक पब्लिसिटी है, दुनिया को समझ में आ रहा है, और जिसको नहीं समझ में आ रहा है उनको मैं बताना चाहता हूँ कि ये गलत हो रहा है।
लेकिन फिर जब आप दीपिका ये इंटरव्यू देखेगी आपका, तो वो ये भी कह सकती है कि वो फ्रीडम है, उन्हें कोई आपत्ति नहीं है, उनके हस्बैंड को कोई आपत्ति नहीं है, तो फिर कोई थर्ड पर्सन क्यों ऑब्जेक्शन कर सकता है इस चीज़?
जी जी, हाँ, वो उनकी मर्जी है, वो उसमें मैं या कोई भी नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि वो मान नहीं रही बात, ये बात को, कि अगर आप फॉलो करेंगी प्रोसेस तो उन्हें समाज कैसे एक्सेप्ट करेगा, आप ये बताइए।
हाँ,
उनको प्रॉब्लम नहीं है, बस मेरा ये कहना था।
okay, thank you so much Faizan, thanks.
Thank you so much.